नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका civil Pitamah civil engineering training institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं कॉर्पोरेट ट्रेनर आशुतोष पाठक। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो कि है रेक्टेंगुलर सम्प। तो इस वीडियो में हम G+5 building के लिए रेक्टेंगुलर सम्प की Designing करेंगे कि G+5 building में जो बिल्टअप एरिया है उसके एरिया के अकॉर्डिंग कितना हमें underground water tank कैपेसिटी का बनाना होगा, उसकी डायमेंशंस क्या होंगी। तो आज के वीडियो में हम वो कैलकुलेट करना देखेंगे, कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि ऐसे ही आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोज़ उन तक भी पहुंच सके। दोस्तों चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे हमने एक एक्सेल शीट ओपन की है जिसमें हमने एक रेक्टेंगुलर सम्प की Designing यहाँ पे दिखाई हुई है। तो यहाँ पे हमने एक G+5 building को लिया हुआ है। G+5 का मतलब होगा ground floor plus five floor, तो सिक्स फ्लोर की ये बिल्डिंग होगी जिसका built up area thirty six thousand square feet दिया हुआ है। तो इसके लिए हमें रेक्टेंगुलर सम्प की Designing करनी है कि रेक्टेंगुलर सम्प कितनी कैपेसिटी का हमें रेक्टेंगुलर सम्प बनाना होगा, क्या उसकी डायमेंशंस होंगी, एरिया उसका लेंथ विड्थ और उसकी हाइट क्या होने वाली है। तो इस वीडियो में हम उसको कैलकुलेट करना देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा G+5 building है उसमें सिक्स फ्लोर होंगे, ground floor plus five floor, तो सिक्स फ्लोर यहाँ पे हो जाते हैं। तो टोटल बिल्टअप एरिया हमें यहाँ पे thirty six thousand square feet दिया हुआ है और नंबर ऑफ़ फ्लोर्स यहाँ पे हमारे पास सिक्स हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें एरिया ऑफ ईच फ्लोर निकालना होगा। तो एरिया ऑफ ईच फ्लोर निकालने के लिए टोटल बिल्टअप एरिया जो हमारे पास thirty six thousand square feet है उसको नंबर ऑफ फ्लोर से डिवाइड कर देंगे तो हर फ्लोर पे कितना एरिया हमारे पास आने वाला है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। तो thirty six thousand divide by six करेंगे तो सिक्स थाउजेंड स्क्वायर फीट हर फ्लोर पे बिल्टअप एरिया होगा। तो दोस्तों यहाँ पे हर फ्लोर पे six thousand square feet built up area है, तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे कि यहाँ पे कितने नंबर ऑफ़ फ्लैट्स हम उस बिल्टअप एरिया में कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो जनरली ये देखा जाता है कि टू बी एच के जो हमारा फ्लैट होता है जिसमें टू बेडरूम हॉल और किचन होता है, तो वो 900 स्क्वायर फीट में टू बी एच के फ्लैट बन जाता है, जिसमें हम 100 स्क्वायर फीट हमारा जो एरिया होता है उसको हम कॉमन एरिया लेते हैं, जिसमें stair case area, lift area और कॉरिडोर एरिया शामिल होता है। तो जब हम इसको टोटल करते हैं तो टू बी एच के फ्लैट के जो एरिया होगा वो 900 प्लस हंड्रेड इक्वल टू 1000 स्क्वायर फीट हमारा होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हर फ्लोर पे जो एरिया है, बिल्टअप एरिया दिया हुआ है वो 6000 स्क्वायर फीट है और एक फ्लैट का एरिया 1000 स्क्वायर फीट है। तो हर फ्लोर पे हमारे पास कितने फ्लैट्स होंगे, तो उसके लिए number of flats on each floor यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं। तो total built up area for each floor जो कि सिक्स थाउजेंड स्क्वायर फीट है और area divided by area of each flat यहाँ पे कर देंगे। तो जो हमने यहाँ पे निकाला टू बी एच के रूम के लिए तो वो वन थाउजेंड स्क्वायर फीट है। तो six thousand divided by one thousand करेंगे तो सिक्स नंबर ऑफ़ फ्लैट्स यहाँ पे निकल के आएगा कि हर फ्लोर पे छः फ्लैट्स यहाँ पे हम बना सकते हैं।
तो दोस्तों अब टोटल नंबर ऑफ़ फ्लैट्स कितनी होंगे उस अपार्टमेंट बिल्डिंग में, तो उसको कैलकुलेट करना देखेंगे कि total number of flats in the building यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो हर हर फ्लोर पे यहाँ पे सिक्स नंबर ऑफ़ फ्लैट्स हैं और यहाँ पे हमारे पास जो G+5 Building है उसमें सिक्स फ्लोर दिए हुए हैं। जब लेकिन यहाँ पे दोस्तों हम यहाँ पे जो कैलकुलेशन करेंगे वो हम फाइव फ्लोर का ही करेंगे, क्योंकि जो भी हम अपार्टमेंट बिल्डिंग बना रहे हैं उसमें हम ग्राउंड फ्लोर पे पार्किंग यहाँ पे दी जाती है। इस कारण जो भी रेजिडेंशियल एरियाज होंगे जिसमें हम फ्लैट्स बना रहे हैं वो हम फर्स्ट फ्लोर से ही बनाना चालू करेंगे। तो इसलिए जो G+5 Building है उसमें ग्राउंड फ्लोर पे पार्किंग एरिया होगा और जो पाँच फ्लोर हम एक्स्ट्रा बना रहे हैं ऊपर उस पर हम रेजिडेंशियल फ्लैट्स बनाएंगे। तो वहाँ पे उसके उसमें हम फाइव फ्लोर्स को ही कंसिडर करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ़ फ्लोर्स यहाँ पे फाइव हो जाएगा into number of flats on each floor. तो नंबर ऑफ़ फ्लोर्स फाइव हैं और हर फ्लोर पे यहाँ पे सिक्स फ्लैट्स बना सकते हैं। तो total number of flats in the building हो जाएगा थर्टी फ्लैट्स हो जाएंगे। दोस्तों G+5 Building में हम वन थाउजेंड स्क्वायर फीट के अकॉर्डिंग अगर चलते हैं तो thirty six thousand square feet area में हम थर्टी फ्लैट्स बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम अब जैसे कि हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया है कि हर यानी total number of flats thirty यहाँ पे होंगे। तो अब हमें जो वाटर की रिक्वायरमेंट है वो पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। तो यहाँ पे हम नंबर ऑफ़ ऑक्यूपेंट्स यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे कि हर फ्लैट में कितने नंबर ऑफ़ ऑक्यूपेंट रहते हैं। तो जनरली हम इसको एट कंसिडर करते हैं कॉमन प्रैक्टिस में, क्योंकि हर हम ये एज्यूम करके चलते हैं कि हर फ्लैट में एक फादर, एक मदर, फोर चिल्ड्रंस, ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर रहते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एट पर्सनस हो जाते हैं। तो यहाँ पे हर फ्लैट में हम एट पर्सन के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों। तो टोटल नंबर ऑफ़ ऑक्यूपेंट्स यहाँ पे हम निकालते हैं। तो जैसे कि हमारे पास थर्टी फ्लैट्स हैं और यहाँ पे हर फ्लैट में एट पर्सनस हैं, तो टोटल नंबर ऑफ़ पीपल हो जाएगा number of occupant into number of flats. तो यहाँ पे टू फोर्टी पीपल यहाँ पे थर्टी फ्लैट्स में हम यहाँ पे ऑक्यूपाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब अब टू फोर्टी पीपल्स के अकॉर्डिंग जो हम वाटर की रिक्वायरमेंट है उसको यहाँ पे कैलकुलेट करना देखेंगे। तो जनरली हम ये देखते हैं कि usage of water each by each human being per day is equal to hundred litres. तो यहाँ हम हर ह्यूमन बीइंग का पर डे कैलकुलेशन करेंगे तो हंड्रेड लीटर्स हमने उसका यानी एज्यूम किया है। और यूटेंसिल्स किचन लॉन्ड्री रूम के लिए हमने फिफ्टी लीटर्स को कंसिडर किया है पर हेड। तो यहाँ पे जो टोटल हमारे पास वाटर रिक्वायरमेंट हो जाएगी वन फिफ्टी लीटर्स पर हेड हो जाएगी। तो टू फोर्टी लीटर पीपल्स के लिए हमारे पास क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, उसके लिए usage of water by each human being per day into number of occupants कर देंगे। तो नंबर ऑफ ऑक्यूपेंट्स यहाँ पे टू फोर्टी पीपल हैं और जो हमारे पास यूजेज पर डे है पर हेड का वो वन फिफ्टी लीटर है। तो वन फिफ्टी इंटू टू फोर्टी करेंगे तो थर्टी सिक्स थाउजेंड लीटर्स यहाँ पे आएगा दोस्तों।
अब यहाँ पे हम रेक्टेंगुलर सम्प की Designing अब देखेंगे कि जैसे कि हमें ये पता चल गया कि हमें 36,000 लीटर्स के लिए कैपेसिटी के लिए हमें अपना रेक्टेंगुलर सम्प बनाना है, तो अब उसकी डायमेंशंस क्या होने वाली हैं। तो जैसे कि हमें पता है कि जो one, one cubic feet, cubic feet volume के में 28.34 लीटर्स वाटर आता है, तो 28.34 लीटर्स वन फीट क्यूबिक फीट में आएगा। तो 36,000 लीटर्स के लिए कितना क्यूबिक फीट हमें वॉल्यूम चाहिए होगा, तो उसकी हम कैलकुलेशन यहाँ से कर लेते हैं। तो उसके, उसके अकॉर्डिंग 1270.29 क्यूबिक फीट वॉल्यूम आता है दोस्तों, कि इतना क्यूबिक फीट वॉल्यूम का हमें रेक्टेंगुलर सम बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जो अपनी हाइट है उसको हम यहाँ पे 6 फीट को तक रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं, क्योंकि जो भी हमारा रेक्टेंगुलर सम्प होगा उसको क्लीनिंग की रिक्वायरमेंट होगी, अदर रिक्वायरमेंट्स भी रहती हैं। तो हम उसकी हाइट 6 फीट रेस्ट्रिक्ट करते हैं क्योंकि कोई भी एक्सीडेंटल यहाँ पे कॉज ना होने पाए, इसके लिए हम जो ह्यूमन बीइंग की जनरल हाइट होती है वो हम 6 फीट यहाँ पे रखते रखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने 6 फीट हाइट को रेस्ट्रिक्ट कर दिया है, तो उसके अकॉर्डिंग जो सरफेस एरिया हमारा हो जाएगा 1270.29 डिवाइड बाई जब हम 6 करेंगे तो 211.71 स्क्वायर फीट जो हमारे पास सरफेस एरिया है ये रेक्टेंगुलर सम्प का वो कैलकुलेट हो जाएगा। जब हम इसका अंडर रूट लेंगे तो 14.55 फीट के करीब हमारे पास डायमेंशन आएगी दोस्तों। तो यहाँ पे हम अपने अकॉर्डिंग फिर हम इसका Designing डायमेंशन रख सकते हैं। तो जैसे कि हमारे पास यहाँ डायमेंशन आई है सम्प की 14.55 फीट, तो 15 बाई 15 फीट का हम रेक्टेंगुलर सम्प दे सकते हैं, नहीं तो 16 बाई 14 का भी हम रेक्टेंगुलर सम्प दे सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग जो हमारी डायमेंशन हो जाएगी रेक्टेंगुलर सम्प की वो 16 feet by 14 feet by 6 feet यहाँ पे हमने रेक्टेंगुलर सम्प की डायमेंशन ली हुई है। तो दोस्तों इस तरह से हमने देखा कि G+5 Building के लिए हमारा जो बिल्टअप एरिया 36,000 स्क्वायर फीट है उसमें कितने नंबर ऑफ़ फ्लैट्स यहाँ पे निकल के आते हैं और उसके अकॉर्डिंग कितने कैपेसिटी का हमें रेक्टेंगुलर सम्प बनाना चाहिए, उसकी डायमेंशंस क्या होंगी। इस वीडियो में हमने पूरी तरह से देखा है किस तरह से हम यहाँ पे फ्लैट्स के अकॉर्डिंग या बिल्टअप एरिया के अकॉर्डिंग जो भी अपार्टमेंट में यानी वाटर की रिक्वायरमेंट होती है उसका कैलकुलेशन कैसे होता है और रेक्टेंगुलर सम्प की Designing कैसे होती है, किस कैपेसिटी का हमें रेक्टेंगुलर सम्प बनाना चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग जो बिल्टअप एरिया उसके अकॉर्डिंग हमने कैलकुलेशन करना इसमें सीखा है। दोस्तों I hope आपको ये समझ में आया होगा किस तरह से हम यहाँ पे कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो और इससे आपने कुछ गेन किया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ऐसे ही वीडियोज़ आपके भी साथी इंजीनियर्स के तक पहुंच सके। दोस्तों इसके साथ विदा लेते हैं और मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।